नमस्कार साथियों, मैं Deepankar Raj आप सभी का फिर से अपने इस उत्तराखंड कंपटीशन एग्जाम के चैनल पर स्वागत करता हूँ और आप सभी को आपकी आने वाली परीक्षाओं के लिए शुभकामनाएँ देता हूँ। मैं कुछ अपने निजी कार्यों में व्यस्त था, इसलिए आपके सामने कुछ दिनों बाद प्रस्तुत हो रहा हूँ। आज मैं आपको engineers day के बारे में जानकारी दूँगा। आज engineers day नहीं है, मैं ये वीडियो engineers day के दिन ही अपलोड करना चाहता था, यानी 15 सितंबर को ये वीडियो अपलोड करना चाहता था, लेकिन मैं अपने कुछ निजी कार्यों में व्यस्त हो गया, जिसके कारण ये काम मैं नहीं कर सका। तो आज मैं इस engineers day के बारे में जानकारी के साथ आपके सामने प्रस्तुत हो रहा हूँ। तो इस engineers day के बारे में मैं आपको जानकारी दूँगा। तो मैं इसकी शुरुआत करता हूँ। पहले तो आप यहाँ देखिए, ये विश्वेश्वरैया जी हैं, जिनके जन्म दिवस के उपलक्ष्य में ही ये engineers day मनाया जाता है। तो पहले मैं सारे engineers को बधाई देता हूँ, देर से ही सही, लेकिन मैं उनको सारे engineers को बधाई देता हूँ। तो our tribute to the greatest engineering father of nation on Engineers Day, wishing every engineers engineer a very happy and joyous Engineers Day. तो सभी को मैं आ, सारे engineers को मैं बधाई देता हूँ। और जो विश्वेश्वरैया जी हैं, महान इंजीनियर अपने समय के, उनको मैं ट्रिब्यूट देना चाहता हूँ, जिनकी जन्मदिवस के उपलक्ष्य में ये engineers day मनाया जाता है। अब हम देखते हैं इनके बारे में। अभियंता दिवस, engineers day, प्रतिवर्ष देश में 15 सितंबर को अभियंता दिवस यानी engineers day मनाया जाता है। भारत सरकार ने सन 1968 ईस्वी में भारत रत्न डॉक्टर मोक्षगुंडम विश्वेश्वरैया की जन्म तिथि 15 सितंबर को अभियंता दिवस घोषित किया था। देश सेवा में अपना जीवन समर्पित करने वाले डॉक्टर मोक्षगुंडम विश्वेश्वरैया अपने समय के बहुत बड़े इंजीनियर, वैज्ञानिक और निर्माता के रूप में जाने जाते हैं। ठीक है, आगे चलते हैं। ये विश्वेश्वरैया जी का संदेश है। अपने देश को महान, स्वावलंबी और शक्तिशाली बनाने के लिए पूरी दक्षता और आपसी सहयोग के साथ कड़ी से कड़ी मेहनत करें। श्री मोक्षगुंडम विश्वेश्वरैया। इसके बाद थोड़ी सी एक जानकारी है, मोक्षगुंडम विश्वेश्वरैया, ये इनकी एक दूसरी तस्वीर है। तो यहाँ ये इनका जन्म 15 सितंबर 1861 मुडेनहल्ली, निधन 12 अप्रैल उन्नीस सौ बासठ बेंगलुरु, शिक्षा कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग पुणे अठारह सौ तिरासी, पुरस्कार भारत रत्न, माता पिता का परिचय दे रखा है। श्रीनिवास शास्त्री और वेंकट लक्ष्मा, मोक्षगुंडम श्रीनिवास शास्त्री और वेंकट लक्ष्मी, इस तरह से इनका परिचय दे रखा है। आगे चलते हैं। तो यहाँ मैंने कुछ ये इसके बारे में जानकारी इकट्ठा की है जो मैं आपको दूंगा। तो अभियंता दिवस क्यों मनाया जाता है? भारत में प्रतिवर्ष 15 सितंबर का दिन अभियंता दिवस के रूप में मनाया जाता है। इसी दिन 15 सितंबर 1861 को भारत के महान अभियंता और भारत भारत रत्न प्राप्त मोक्षगुंडम विश्वेश्वरैया का जन्म हुआ था। ठीक है, ये पॉइंट आपको क्लियर हुआ। इनका जन्म दिन भारत में अभियंता दिवस के रूप में मनाया जाता है तथा इन्हें आधुनिक भारत के विश्वकर्मा के रूप में बड़े सम्मान के साथ इन्हें याद किया जाता है। जीवन परिचय, जन्म 15 सितंबर 1861, स्थान मुद्देनाहल्ली, मैसूर, कर्नाटक। गरीब परिवार में जन्म लेने के कारण इनका बाल्यकाल बहुत संकट में बीता। अब देखिए, प्रारंभिक शिक्षा जन्म स्थान से, जो कि मैसूर है, मुद्देनाहल्ली, कर्नाटक। 1881 में बंगलुरु के सेंट्रल कॉलेज से प्रथम श्रेणी में बीए की डिग्री ली। इसके पश्चात मैसूर सरकार की मदद से इंजीनियरिंग की पढ़ाई के लिए पूना के साइंस कॉलेज में दाखिला लिया। उन दिनों क्षेत्रीय सरकारें होती थी और वे गरीब छात्रों की उनके प्रतिभा के लिए प्रतिभा को देखकर उन, उनको उनकी सहायता करती थी, उनकी मदद के लिए आगे आती थी। तो इसी के तर्ज पर मैसूर सरकार की मदद से इन्हें इंजीनियरिंग कॉलेज के लिए पूना के साइंस कॉलेज में इंजीनियरिंग शिक्षा के लिए पूना के साइंस कॉलेज में दाखिला मिला।
अठारह सौ तिरासी में इन्होंने एल सी ई व एफ सी ई वर्तमान बी ई डिग्री के समकक्ष जो है की परीक्षा में प्रथम स्थान प्राप्त किया। इस उपाधि के चलते, इस उपाधि से प्रभावित होकर महाराष्ट्र सरकार ने इन्हें नासिक में सहायक इंजीनियर के पद पर तैनात किया। इस पद पर रहते हुए इन्होंने अनेक कार्य किए। प्रथम कार्य इनका बम्बई से धुलिया के लिए अनवरत जल प्रदान करने वाली योजना का निर्माण था। इसके पश्चात पूना में वर्षों से रुकी पड़ी शंकर सिंध योजना को इन्होंने पूर्ण किया। ब्रिटिश उपनिवेश में पहाड़ी पर बसे अदन में 100 किमी दूर से पानी इन्होंने पहुंचाया और इस कार्य के लिए इन्हें विश्व में प्रसिद्धि मिली और इनकी कीर्ति विश्व में फैली। इन्होंने 1920 में एक पुस्तक लिखी थी रिकंस्ट्रक्टिंग इंडिया। उसके बाद 1935 में एक पुस्तक लिखी थी प्लान्ड इकोनॉमी फॉर इंडिया। तो इनके द्वारा लिखी गई ये दो पुस्तकें हैं, 1920 में रिकंस्ट्रक्टिंग इंडिया और 1935 में प्लान्ड इकोनॉमी फॉर इंडिया। उन्नीस सौ सैंतालीस में ऑल इंडिया मैन्युफैक्चरिंग एसोसिएशन के ये अध्यक्ष बने। इन्होंने उड़ीसा की नदियों की बाढ़ की समस्या को, उन दिनों उड़ीसा की नदियों में काफ़ी बाढ़ आया करते थे जिससे काफ़ी जान माल की हानि हुआ करती थी, तो इन्होंने उड़ीसा की नदियों की बाढ़ की समस्या पर एक रिपोर्ट प्रस्तुत की। उसी रिपोर्ट के आधार पर हीराकुंड व अन्य परियोजनाओं का निर्माण हुआ जिससे कि बाढ़ की समस्या को दूर किया जा सका। इन्होंने बंगलुरु में कृषि महाविद्यालय व इंजीनियरिंग कॉलेज की स्थापना की। मैसूर में वोकेशनल इंस्टीट्यूट की स्थापना की। मैसूर राज्य में कावेरी नदी पर बना हुआ कृष्णराज सागर बांध इनकी अक्षय कीर्ति का प्रतीक है। इन्होंने कृष्णराज सागर जो उस समय का सबसे बड़ा जलाशय भारत देश का था, जो 130 फुट ऊंचा और 1800 घन फुट पानी वाला यह जलाशय था, इसको देखकर महात्मा गांधी ने भी कहा था कि यह इंजीनियरिंग के का एक विशिष्ट नमूना, एक विशिष्ट उपहार है। 1955 में इन्हें भारत रत्न से सम्मानित किया गया भारत सरकार द्वारा। 1961 में भारत सरकार द्वारा इनकी 100 वर्ष की आयु पूर्ण होने पर पूर्ण होने पर भारत सरकार द्वारा इनके नाम पर डाक टिकट जारी किया गया और उन्नीस सौ बासठ में 101 वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया। ये सभी engineers के लिए प्रेरणा स्रोत के रूप में जाने जाते हैं।
अब मैं आता हूँ अन्य देशों में अभियंता दिवस, क्योंकि भारत की भारत की तरह अन्य देशों में भी अभियंता दिवस मनाया जाता है। जैसे अर्जेंटीना में 16 जून, बांग्लादेश 7 मई, बेल्जियम 20 मार्च, कोलंबिया 17 अगस्त, आइसलैंड 10 अप्रैल, ईरान 24 फरवरी, इटली 15 जून, मैक्सिको 1 जुलाई, पेरू 8 जून, रोमानिया 14 सितंबर और तुर्की 5 दिसंबर। तो अन्य देशों में भी ये engineers day मनाया जाता है। अब मैं आता हूँ भारत भारत, भारतीय मूल के वे इंजीनियर जिन्होंने विश्व में अपना और भारत का नाम रोशन किया है। तो पहले जो सामने दिखाई दे रहे हैं ये है ए पी जे अब्दुल कलाम। आप सब लोग इनके बारे में जानते हैं। ए पी जे अब्दुल कलाम। तो इन्हें मिसाइल मैन के नाम से भी जाना जाता है। मिसाइल मैन के नाम से जाना जाता है। भारत रत्न से सम्मानित इनको किया गया भारत सरकार द्वारा। और इनकी शिक्षा इन्होंने Madras institute of technology, Madras institute of technology जिसे एमआईटी कहा जाता है, वहाँ से इन्होंने इंजीनियरिंग की शिक्षा ली। एमआईटी से इन्होंने इंजीनियरिंग की शिक्षा ली। और ये एक वैज्ञानिक और इंजीनियर के रूप में जाने जाते हैं। वैज्ञानिक और इंजीनियर, वैज्ञानिक और इंजीनियर के रूप में जाने जाते हैं ए पी जे अब्दुल कलाम। आगे चलते हैं तो सामने जो आपको दिखाई दे रहे हैं वो हैं सुंदर पिचाई। आप सबने इनके बारे में सुना है, आप जानते भी हैं। सुंदर पिचाई ये भी भारतीय मूल के इंजीनियर हैं जिन्होंने भारत का और नाम पूरे विश्व में ऊंचा किया है। ये अमेरिकी कंपनी गूगल आप जानते हैं, गूगल के सीईओ हैं और इन्होंने शिक्षा अपनी प्राप्त की है आईआईटी खड़गपुर से, आईआईटी खड़गपुर। और अभी वर्तमान में ये गूगल के साथ अल्फ़ाबेट कंपनी के भी सीईओ हैं। अल्फ़ाबेट कंपनी के भी सीईओ हैं, गूगल के साथ में अल्फ़ाबेट कंपनी के भी सीईओ हैं। और अपने कार्य से, अपनी मेहनत से इन्होंने अपना और भारत का नाम पूरे विश्व में ऊंचा किया है। ये हैं सत्या नडेला, आपने सुना है इनका नाम, सत्य नडेला। ये माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ हैं, माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ हैं। और अब इनको उन्होंने इन्हों ये भी एक महान एक इंजीनियर हैं और भारतीय मूल के हैं और इन्होंने विस्कॉन्सिन मॉलविकी विस्कॉन्सिन विस्कॉन्सिन मॉलविकी विश्वविद्यालय यूएसए से अपनी पढ़ाई पूरी की है। और ये भी भारतीय मूल के इंजीनियर हैं और इन्होंने भी अपना और भारत भारत का नाम पूरे विश्व में ऊंचा किया है। ये हैं सतीश धवन। सतीश धवन ये भारतीय गणितज्ञ और रॉकेट वैज्ञानिक के रूप में जाने जाते हैं, रॉकेट वैज्ञानिक के रूप में जाने जाते हैं और इसरो के प्रमुख रहे।
इसरो के प्रमुख प्रमुख रहे। शिक्षा इन्होंने इनकी है पंजाब विश्वविद्यालय, उसके बाद कैलिफोर्निया विश्वविद्यालय, कैलिफोर्निया विश्वविद्यालय। और इन्हीं के नाम पर सतीश धवन सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश में है। श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश में है, इन्हीं के नाम पर। आगे देखते हैं, ये हैं सैम पित्रोदा। सैम पित्रोदा, सैम पित्रोदा। और इन्हें भारत में सूचना क्रांति, भारत में सूचना क्रांति के जनक के रूप में जाना जाता है। सूचना क्रांति के जनक के रूप में जाना जाता है। और इनकी शिक्षा है महाराजा सयाजी राव यूनिवर्सिटी, महाराजा सयाजी राव यूनिवर्सिटी बड़ौदा गुजरात से।
बड़ौदा गुजरात से। उसके बाद इन्होंने इलिनॉइस इंस्टीट्यूट, इन्होंने Illinois Institute of Technology USA से भी शिक्षा ली है और भारत में सूचना क्रांति के रूप में इन्होंने महत्वपूर्ण कार्य किया। इन्हें सूचना क्रांति, भारत में सूचना क्रांति के जनक के रूप में जाना जाता है। सैम पित्रोदा, सैम पित्रोदा। पित्रोदा। आगे चलते हैं। ये है कल्पना चावला। ये भारतीय अमेरिकी अंतरिक्ष यात्री हैं। भारतीय अमेरिकी अंतरिक्ष यात्री। और अंतरिक्ष में जाने वाली भारतीय मूल की प्रथम महिला। भारतीय मूल की प्रथम महिला। और शिक्षा इनकी है पंजाब विश्वविद्यालय और टेक्सास, टेक्सास विश्वविद्यालय यूएसए से।
तो ये थे कुछ भारतीय मूल के विश्व प्रसिद्ध इंजीनियर और ये शटलर विशेषज्ञ भी रह चुकी हैं। शटलर विशेषज्ञ, शटलर, अंतरिक्ष शटलर विशेषज्ञ, अंतरिक्ष शटलर विशेषज्ञ। तो ये थे कुछ भारतीय मूल के engineers, भारतीय मूल के विश्व प्रसिद्ध इंजीनियर जिन्होंने भारत का नाम विश्व में रोशन किया है। तो ये मैं इन सभी को मैं शुभकामनाएँ देता हूँ जो कि भारतीय मूल के engineers हैं और समाज सेवा के लिए और विश्व सेवा विश्व सेवा के लिए कार्य कर रहे हैं। इन्होंने भारत के भारत का नाम पूरे विश्व में रोशन किया है। कल्पना चावला, सैम पित्रोदा, सतीश धवन, सत्या नडेला, सुंदर पिचाई और A P J Abdul Kalam. तो मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। ये कुछ अभियंता दिवस हैं जो कि अन्य देशों में मनाए जाते हैं और ये कुछ जानकारी जो मैंने थोड़ी सी दी थी आपको, इसको एक बार थोड़ा सा रिकॉल कर लेता हूँ मैं। अभियंता दिवस पंद्रह सितंबर का दिन, ये विश्वेश्वरैया जी का जन्म दिवस और जन्म स्थान, जन्म है पंद्रह सितंबर अठारह सौ इकसठ, स्थान मोदेनाहल्ली, मैसूर, कर्नाटक। और गरीब परिवार में जन्म के कारण बाल्यकाल संकट में बीता। अठारह सौ इक्यासी यानी अठारह सौ तिरासी में, अठारह सौ इक्यासी में बीए की डिग्री ली। अठारह सौ तिरासी में एल सी ई और एफ सी ई जो कि वर्तमान बी की सम, समकक्ष होती है, वो डिग्री, उसकी डिग्री ली। उसके बाद महाराष्ट्र सरकार में इंजीनियर के, सहायक इंजीनियर के पद पर नियुक्त हुए। इन्होंने कई योजनाओं पर काम किया। मुंबई से धुलिया के लिए अनवरत जल प्रदान करने वाली योजना, पूना से वर्षों से रुकी हुई शंकर सिंध योजना को उन्होंने पूर्ण किया। ब्रिटिश उपनिवेश में पहाड़ी पर बसे अदन में सौ किमी दूर से इन्होंने पानी पहुंचाया। उसके बाद 1920 में इन्होंने दो पुस्तकें लिखी। 1920 में रिकंस्ट्रक्शन इंडिया, 1935 में प्लान्ड इकोनॉमी फॉर इंडिया, ये दो पुस्तकें लिखी। उन्नीस सौ सैंतालीस में ऑल इंडिया मैन्युफैक्चरिंग एसोसिएशन के अध्यक्ष बने। उड़ीसा की नदियों की बाढ़ पर योजना प्रस्तुत की, जिस पर, जिस योजना के आधार पर हीराकुंड और अन्य परियोजनाएँ बनी। और बेंगलुरु में कृषि महाविद्यालय और इंजीनियरिंग कॉलेज की उन्होंने स्थापना की। मैसूर में वोकेशनल इंस्टीट्यूट की स्थापना की। मैसूर राज्य में कावेरी नदी पर बना हुआ कृष्णराज सागर इनकी इनकी अक्षय कीर्ति का प्रतीक है, जो कि 130 फुट ऊंचा और 1800 घन फुट पानी वाला है। उस समय का सबसे बड़ा जलाशय था जो जो इन्होंने बनाया, इनके निर्देशन में ये कार्य हुआ।
और 1955 में इन्हें भारत रत्न से सम्मानित किया गया। 1961 में 100 वर्ष की आयु में भारत सरकार ने इन पर डाक टिकट जारी किया और उन्नीस सौ बासठ में 101 वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया। तो सभी इंजीनियर्स के लिए ये प्रेरणा स्रोत हैं। तो आ, मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। तो फिर से सभी इंजीनियर्स को शुभकामनाएँ। और ये वीडियो मैं engineers day के दिन अपलोड करना चाहता था, लेकिन उस दिन ऐसा नहीं हो सका। तो आज मैं सभी को बधाई दे रहा हूँ, विश्व के सभी इंजीनियर्स को, भारत के सभी इंजीनियर्स को, और भारत का नाम जिन भारतीय इंजीनियर्स ने पूरे विश्व में रोशन किया है, उन सभी को मैं शुभकामनाएँ देता हूँ। तो मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और जो भी मैं सुधार हैं वो आगे मैं करता जाऊंगा। आप मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बाकी की जानकारी मैं आपको अगले वीडियो में दूंगा। तब तक के लिए नमस्कार।